सर्सीवा ठाने की रायकोना गाउनी वासी आरोपी फिरोश खान ने अपने मकान में काम करने वाली श्रमिक महिला के साथ दुश कर्म किया और अश्लिल वीडियो बना कर वायरल करने की धंकी देकर बार बार पिरीता की आबरू से खेलता रहा इसे परिशान पिडिता ने सरसीवा थाना में आरोपी के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई है पिडिता ने पुलिस को अपनी आपबिती सुनाते हुए बताया कि फिरोज खान बुरपार से सरसीवा आने वाले नहर किनारे मकान बनवारा है जिसमें श्रमिक महिला कांग करने गई थी जो फिरोज खान ने पिडिता को मकान अंदर बुला कर उसके साथ जबरदस्ती की और अश्लिल वीडियो बना कर उसे परिशान करता रहा वही किसी को बताने पर वीडियो वाइरल करने और जान से मानने की धमकी भी आरोपी द्वारा दी जाती थी जिससे जर कर महिला ने किसी को कुछ भी नहीं बताया लेकिन आरोपी लगातार महिला को परिशान करने लगा जिससे आहत परिशान होकर महिला ने सर्सिवा ठाने में फिरोष खान के किलाब शिकायत दर्ट करवाई वहिल शिकायत होने के बाद से आरोपी फिरोष खान फरार है सर्सिवा पुलिस धारा 376-506 के ताहद अपराश पंदिबत कर फरार आरोपी की जाच में जुटी होई है आरोपी के नाम बता है आरोपी के नाम फिरोष खान है जो रायकुन अगर अपने वाला है उसको वीडियो मना आकर घंपाया कि तुम अगर घरे में बचाओगी तो तुमको जांसे तुमाल कि वार्दात कहा होई इसे वार्दात कहां पर होई यह वार्दात है यह आरोपी दोरा घर मना रहा है अभी आरोपी पुलिस की ग्रेप तमें क्या अभी फ्राद है व्याजना जादी आई आरोपी के आरोपी खिलाब कौन-कौन से धार अरोपी के खिलाब 376 पौन-कौन से आई-पी-सी का थाराब तो भी कले बस इतना ही तब तक के लिए हमें दीजे जाजा तोडिसी प्रकार की लेटेस्ट और रोचक खबरों से जुड़े रहने के लिए देखना डा भूले आई-डीपी-24 न्यूज और योट्यूब में हमारे चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूले और साथी साथ बेल आइकन दबाना ना भूले